इस मेडिसिन का उपयोग, जैसे कि अगर आपको इनडाइजेशन की समस्या रहती है या फिर आपके पेट में गैस की समस्या रहती है, आपको प्रॉपर भूख नहीं लगता है, आप खाना खाते हैं तो डेकार सा आता है, आपके गले में कई बार क्या होता है कि खाना खाने से पहले ही ऐसा महसूस होता है कि आपका गला एकदम भरा भरा सा होता है, आपके सीने के नीचे बीच में गैस के कारण काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, आपको बार बार दस्त की समस्या कंटिन्यू बना रहता है, आपको गैस की समस्या बना रहता है और आपका पेट एकदम भरा भरा सा रहता है और आपको आपस जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है। और इस मेडिसिन का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत या फिर किस प्रकार की समस्या या फिर डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार की पेट से रिलेटेड किस प्रकार की समस्याओं में इस मेडिसिन का उपयोग करने के लिए डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है या फिर इस मेडिसिन का और किन किन रोगों में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है मरीज को खाने के लिए, इसका डोज क्या होता है, इसका साइड इफेक्ट क्या होता है, इसको लेना कैसे होता है, कितने एज से कितने एज तक इसे ले सकते हैं, इसके बारे में पूरा डिटेल से जानकारी आज हम आपको हिंदी में देने वाले हैं। जैसे कि खाना खाने के बाद में या फिर खाना खाने के पहले आपको वोमिटिंग के जैसा महसूस हो रहा है, नोजिया की समस्या हो रहा है, दस्त की समस्या हो रहा है या फिर गैस की समस्या हो रहा है, तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। इन समस्याओं को ये मेडिसिन जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि आपने देखा होगा, जब आप खाना खाते हैं तो उस समय आपको क्या होता है, उल्टी के जैसा महसूस होने लगता है, आपको खट्टी मीठी डेकार की समस्या होने लगती है। तो इन इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि अगर आप खाना खाते हैं तो खाना खाते हैं तुरंत दस्त की समस्या होने लगता है, आपका जो खाना यानी जो भोजन है वो प्रॉपर रूप से पचता नहीं है, तो इस समस्या को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अगर किसी को कब्ज की समस्या रहती है, कब्ज तीन चार दिन से लगातार कंटिन्यू कब्ज किसी को बना रहता है या फिर एसिडिटी की समस्या रहती है, जब वो खाना खाता है तो उसका पेट एकदम भरा भरा सा महसूस होने लगता है, या फिर खाना खाने से पहले उसका खाने खाने का दिल ही नहीं करेगा, उसका जो खाना खाने का मन है वो एक तरीके से भर जाता है पूरा, उसका पेट ऑलरेडी भरा भरा सा रहता है। तो इन सारी समस्याओं में ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। कब्ज और एसिडिटी की समस्या को ये मेडिसिन जड़ से ठीक करने का काम करता है। डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन आईबीएस जैसी समस्याओं में ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि आपने देखा होगा, जब कोई खाना खाता है तो खाना खाने के बाद में उसे दस्त की समस्या हो जाता है, यानी उसे दस्त लग जाता है, वो वो टॉयलेट चला जाता है। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं जब वो खाना खाता है तो उसका खाना ना जो वो प्रॉपर उसके पेट में पचता नहीं है, इसकी वजह से उसे दस्त की समस्या रहती है। तब इस कंडीशन में भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। यानी जब खाना खाते हैं हम, उसके बाद में जो हमें तुरंत दस्त की समस्या हो जाता है तो उस समस्या को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। इंजाइम टैबलेट एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका उपयोग अपच और पेट फूलने के इलाज के लिए किया जाता है। ये सही तरीके से पाचन यानी पचाने में मदद करता है और पेट के अतिरिक्त गैस और गैस जैसी समस्याओं को ठीक करने का काम ये मेडिसिन करता है।
गैस
और जैसे कि अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन की समस्या रहती है या फिर एसिडिटी की समस्या रहती है या फिर गैस की समस्या रहती है, जैसे ही वो खाना खाते हैं तैसे उन्हें गैस बनने लगता है। गैस बनने के कारण उनके पेट में दर्द होने लगता है। जब किसी को गैस बनता है तो क्या होता है, उनके सीने के नीचे बीच में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, उनके सीने में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, सीने में जलन की समस्या रहती है, गले में एकदम गला भरा भरा सा महसूस होता है, अगर उनका खाना खाने का दिल नहीं करता है और जैसे कि उनको भूख नहीं लगता है, एक प्रकार से उनको जो भूख लगने की क्षमता है वो एकदम ना के बराबर हो जाता है। तो इन सारी समस्याओं को जो ये मेडिसिन है यानी जो टैबलेट है, ये टैबलेट ये ठीक करने का काम करता है। यानी उसके पेट से रिलेटेड अगर उसे किसी भी प्रकार की कोई समस्या रहती है, गैस हुआ, एसिडिटी हुआ या फिर नोजिया या फिर वोमिटिंग के जैसी समस्या हुआ या फिर खट्टे मीठे डेकार आता है, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। ये मेडिसिन डॉक्टर के जो डॉक्टर के द्वारा इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है।
ओल्ड
एज की समस्या में क्या होता है, उसमें इंडाइजेशन की समस्या हो जाता है। जैसे कि अगर वो खाना खाते हैं तो खाना उनका पचता नहीं है, वो तुरंत दस्त के लिए जाते हैं, दस्त की समस्या बना रहता है। दस्त की समस्या उनको एक महीने, दो महीने या फिर तीन महीने या फिर कई कई महीनों से उन्हें इंडाइजेशन, कब्ज, एसिडिटी या फिर और पेट से रिलेटेड किसी भी प्रकार की जो समस्या रहती है, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि कोई आप दवा लंबे समय से ले रहे हैं, उसकी वजह से आपको कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी, गैस की समस्या हो रही है, तब उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। जो आपको एसिडिटी, गैस या फिर एंटीबायोटिक दवा लेने की वजह से आपको गैस, एसिडिटी या पेट से रिलेटेड और भी कोई दिक्कत समस्या रहता है, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। ये मेडिसिन आपके पाचन शक्ति को बढ़ाने का काम करता है, जिससे आपको भूख लगने की जो क्षमता है वो बढ़ जाता है। जब किसी को भूख नहीं लगता है, अगर उसका पेट प्रॉपर साफ नहीं रहता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा उसके पेट में जो भी दिक्कत समस्याएँ हैं उसे ठीक करने के लिए मेडिसिन दिया जाता है, जिससे जो उसकी भूख लगने की क्षमता है वो बढ़ जाता है। इस मेडिसिन का जो काम होता है, जो हम खाना खाते हैं उसे पचाने का काम होता है। एसिडिटी, गैस, कॉन्स्टिपेशन, इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करता है। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन के डोज के बारे में बताते हैं। इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन किस प्रकार से डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो मेडिसिन का डोज होता है, ये डॉक्टर के द्वारा मरीज की स्थिति और उसकी दिक्कत और उसकी समस्या और उसकी एज और उसके बॉडी वेट के अनुसार इस दवा का डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताया जाता है। जैसे कि ये मेडिसिन दिन में एक बार या दिन में दो बार डॉक्टर के द्वारा लेने के लिए ये मेडिसिन बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस दवा के साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं। इस दवा का क्या-क्या साइड इफेक्ट देखा गया है। जैसे कि इस दवा का कोई खास साइड इफेक्ट नहीं होता है, बट अगर ये दवा आप ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपको पेट खराब हो सकता है, आपको नींद के जैसा समस्या हो सकता है, कई बार क्या होगा आपको उलझन पड़ सकता है और आपके सिर में दर्द हो सकता है, आपको डायरिया की समस्या हो सकता है, आपको वोमिटिंग के जैसा महसूस हो सकता है अगर आप ये दवा ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत या फिर और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई भी दवा कोई भी मेडिसिन लें। कभी भी आप कोई भी दवा कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें।